नमस्कार दोस्तों, Atal Anusandhan Academy यूट्यूब चैनल से मैं अवनीश शुक्ला आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, सुबह की इस वीडियो में प्रतियोगी जीवन से संबंधित विभिन्न महत्वपूर्ण सूचनाओं को लेकर के आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। तो आइए देखते हैं ऐसी कौन-कौन सी महत्वपूर्ण सूचनाएं हैं। दोस्तों, सूचनाओं को विस्तार में शुरू करने से पहले एक महत्वपूर्ण बात आपसे बताना चाहूँगा। यदि आपने अभी तक हमारे channel Atal Anusandhan Academy YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। दोस्तों, हमारे चैनल के माध्यम से UGC NET JRF, assistant professor, PGT, TGT, JIC lecturer, LT grade व अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराई जाएगी। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है eight five four three eight five six seven two eight. इस पर मैसेज करके आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। अब आज की सूचनाओं को विस्तार से देखते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं, पहली सूचना उत्तर प्रदेश में टीजीटी पीजीटी भर्ती से संबंधित है। यहाँ पर आप देख रहे हैं टीजीटी प्रवक्ता की नई भर्ती अगले महीने तक। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा टीजीटी पीजीटी के पंद्रह हज़ार पदों के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया था, किंतु उसमें जीव विज्ञान पद न होने के कारण विज्ञापन में विवाद हो गया। साथ ही साथ तदर्थ शिक्षकों का मामला भी विज्ञापन को विवादित कर दिया। इस प्रकार से विज्ञापन को निरस्त कर दिया गया था और जो नया विज्ञापन है वो जीव विज्ञान के पदों को जोड़ा जाएगा और तदर्थ शिक्षकों को भी अलग से पदों को जोड़ा जा सकता है। तो इस प्रकार से दोस्तों जो नया विज्ञापन है इस महीने तो नहीं, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये जो नया विज्ञापन है नवंबर महीने के भीतर शिक्षक भर्ती का नया विज्ञापन संभव नहीं है। तो इस प्रकार से जो नया विज्ञापन है पंद्रह दिसंबर तक जारी किया जा सकता है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं विज्ञापन को निरस्त करने के बाद अब नई भर्ती में पदों की संख्या बढ़ सकती है। तो दोस्तों ये विज्ञापन कुछ दिन के लिए निरस्त कर दिया गया है या फिर स्थगित कर दिया गया है। आप सभी लोग अपनी तैयारी जारी रखें, बहुत ही जल्दी आपको नया विज्ञापन देखने को मिलेगा। और ये विज्ञापन एक खुशखबरी भरा होगा क्योंकि इसमें पदों की संख्या अधिक होगी, क्योंकि जो विज्ञापन जारी किया गया था इसमें तदर्थ शिक्षकों के लिए अलग से पदों को नहीं जोड़ा गया था। तो जो नए प्रतियोगी छात्र थे उनको थोड़ा प्रॉब्लम थी, लेकिन जो नया विज्ञापन जारी होगा उसमें तदर्थ शिक्षकों के लिए अलग से विज्ञापन जारी हो सकता है। साथ ही साथ जीव विज्ञान व कंप्यूटर साइंस के पदों को भी जोड़ा जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, नई जिला आवंटन सूची से फंसेगा आरक्षण का पेच। ये उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का मामला है। एसटी के अभ्यर्थी पहले ही हो चुके हैं चयनित, ओबीसी बड़ी संख्या में शेष। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक सैंतीस हजार तीन सौ सैंतीस शिक्षक भर्ती, इकतीस हजार छह सौ इकसठ पदों के सापेक्ष इकतीस हजार दो सौ सतहत्तर में से अधिकांश पर नियुक्तियां हो चुकी।
बेसिक शिक्षा परिषद उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती पूरा कराने के लिए शेष पदों सैंतीस हजार तीन सौ उनतालीस की नई जिला आवंटन आवंटन सूची जारी करता है तो आरक्षण का पेच फंसना तय है। वजह एसटी वर्ग के लगभग सभी अभ्यर्थी पहले ही नियुक्ति पा चुके हैं, वहीं ओबीसी अभ्यर्थी बड़ी संख्या में शेष है। नई सूची बनाने में सभी वर्गों का आरक्षण सही अनुपात में न होने से विवाद होगा और यदि उसे दुरुस्त करने का प्रयास हुआ तो पहले की सूची से चयनित को बाहर होना पड़ सकता है। परिषद अब फिर से एक जून को जारी सड़सठ हजार आठ सौ सड़सठ सूची से काउंसलिंग कराए, तभी विवादों पर अंकुश लग सकता है। तो दोस्तों ये है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का मामला। ये तो आप जानते हैं कि विज्ञापन से लेकर के और चयन तक, यहाँ तक कि अंतिम सैलरी, पहली सैलरी पाने तक ये पूरा मामला विवादित ही रहा है और इकतीस हज़ार लोगों को नियुक्ति दी जा चुकी है, लेकिन सैंतीस हज़ार तीन सौ सैंतीस पद के लिए नियुक्तियां की जानी है, किंतु अभी भी दुनिया भर के विवाद इसमें उत्पन्न होने की संभावना यहाँ पर आप दिख रहे हैं। यहाँ पर देख रहे हैं हाईकोर्ट में चल रही सुनवाई, शिक्षक चयन की इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर अभ्यर्थियों की सूची को हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है। इसमें आरोप है कि ओबीसी वर्ग के कई अभ्यर्थियों का चयन न तो उनके वर्ग में हुआ और न ही सामान्य सीटों पर चयनित हो सके हैं। अब सभी पद भरने के आदेश से हाईकोर्ट में चल रहे विवाद का पटाक्षेप हो सकता है, बशर्ते जिला आवंटन सूची ज्यों की त्यों जारी हो। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है यूपीटीटी का प्रमाण पत्र आजीवन मान्य करने की तैयारी। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि जो सीटेट की परीक्षा होती थी उसका प्रमाण पत्र सात साल के लिए मान्य होता था और यूपी टेट पाँच साल के लिए मान्य होता था, पाँच साल बाद इनवैलिड हो जाता था और सभी छात्रों को बार बार फॉर्म भरना पड़ता था। लेकिन आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। आप जानते हैं कि ये योजना केंद्र सरकार ने अभी शुरू की थी और सीटेट की मान्यता आजीवन कर दी गई है, वहीं अब यूपी टेट को भी आजीवन मान्य करने की तैयारी है। तो ये आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। एक बार आप फॉर्म भरिए और टीटी पास करिए और आजीवन के लिए आपका ये प्रमाण पत्र हो जाएगा। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 का प्रमाण पत्र आजीवन मान्य हो सकता है। परीक्षा संस्था इसका प्रस्ताव शासन को भेजेगी। मंजूरी मिली तो शिक्षक बनने के दावेदारों को बार बार पात्रता परीक्षा देने से मुक्ति मिल जाएगी। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय उत्तर प्रदेश प्रयागराज इन दिनों परीक्षा का प्रस्ताव तैयार कर रहा है और दिसंबर माह से ऑनलाइन आवेदन किए जाने की तैयारी है। इम्तिहान फरवरी के अंतिम सप्ताह में कराया जाएगा। तो दोस्तों आप टीटी की जो भी छात्र तैयारी कर रहे हैं और ये जो पुराने प्रमाण पत्र हैं तो ये तो आजीवन मान्य नहीं होंगे, लेकिन जो 2020 के प्रमाण पत्र होंगे तो उनको आजीवन मान्य किया जा सकता है। इसके बाद जो भी टेट की परीक्षाएं होंगी सभी के प्रमाण पत्रों को आजीवन मान्य किया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि <clears throat> इम्तिहान फरवरी के अंतिम सप्ताह में यहाँ कराने की तैयारी यहाँ पर आप देख रहे हैं। इम्तिहान फरवरी के अंतिम सप्ताह में कराया जाएगा और दिसंबर माह में ऑनलाइन आवेदन मांगे जाएंगे। तो आप अब सभी तैयारी करते रहिए और टीटी की परीक्षा आपकी बहुत ही जल्दी होगी। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, एसबीआई में नौकरी से पहले तीन साल की इंटर्नशिप बैंक की कसौटी पर खरा उतरने के बाद कंफर्म होगी नौकरी, पचासी सौ पदों के लिए मांगे ऑनलाइन आवेदन। तो दोस्तों पचासी सौ पदों के लिए एसबीआई में आवेदन मांगे जाएंगे। तो जो भी छात्र एसबीआई में नौकरी करना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है और आप अपनी तैयारी जारी रखें। यहाँ पर आप देख रहे हैं एसबीआई में भर्ती प्रक्रिया शुरू हो गई, हालांकि प्रतियोगियों को निराशा हो सकती है। बैंक के प्रोबेशनरी ऑफिसर के बाद नीचे के पदों के लिए भी भर्ती प्रक्रिया शुरू है, लेकिन पहले इंटर्नशिप के लिए आवेदन मांगे गए हैं। तीन वर्ष की इंटर्नशिप के बाद मानक पर खरा उतरने वालों को ही बैंक की नौकरी दी जाएगी। इंटर्नशिप के दौरान अभ्यर्थियों को मानदेय दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं एसबीआई की ओर से पूरे देश में पचासी सौ इंटर्न के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगे गए हैं। हर प्रदेश और जिले में नियुक्ति किए जाने वाले इंटर्न की संख्या भी निर्धारित है। आवेदन शुक्रवार से शुरू हो गया है और आखिरी तारीख 10 दिसंबर है। इसके लिए 20 से आयु 28 आयु वर्ग के स्नातक युवा आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद अगली खबर है, सेना भर्ती की लिखित परीक्षा का परिणाम 20 दिन में घोषित। 2228 अभ्यर्थी हुए थे परीक्षा में शामिल, आठ सौ पचास अंठावन ने पाई सफलता। इसके बाद अगली खबर है, यूपी बोर्ड की छमाही परीक्षाएं आज से। शैक्षिक सत्र 2020-21 की छमाही परीक्षाएं शनिवार से शुरू हो रही हैं। स्कूलों का दावा है कि उनकी तैयारी पूरी है, मगर विद्यार्थियों की कम उपस्थित जिम्मेदारी जिम्मेदारों को चिंता बढ़ा रही है। अब देखना यह है कि छमाही परीक्षा के दौरान विद्यार्थी स्कूल का रुख करते हैं या नहीं। अगली खबर है, आईटीआई पर चढ़ेगा आधुनिकता का रंग। युवाओं को तकनीकी शिक्षा देकर अपने पैरों खड़े पर खड़े करने वाले आईटीआई को आधुनिकता का रंग देने की कवायद शुरू हो गई है। प्रवेश प्रक्रिया समाप्त होने के साथ ही संस्थानों की ट्रेडों को नए सिरे से तैयार करने की योजना है। थ्योरी के मुकाबले प्रैक्टिकल पर जोर देने के साथ ही पारंपरिक औजारों के मुकाबले आधुनिक औजारों के प्रयोग पर बल दिया जाएगा। इसके बाद अगली खबर है, पॉलिटेक्निक के आठवें चरण की चॉइस लॉक शुरू। सात चरणों में हिस्सा लेने के बावजूद प्रवेश न लेने वाले अभ्यर्थियों ने शुक्रवार से ऑनलाइन चॉइस लॉक करनी शुरू कर दी है। संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद द्वारा सभी को 21 तक चॉइस लॉक करने का मौका मिलेगा और 22 को परिणाम घोषित होगा। 25 को दोपहर दो बजे तक फीस जमा करनी होगी। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं 21 तारीख तक आपको समय है और इसके बाद आपको कोई भी मौका नहीं मिलेगा। इसके बाद अगली खबर है, ऑनलाइन पढ़ाई से बच्चों को कितना हो रहा नुकसान। ऑनलाइन पढ़ाई से बच्चों को हो रहे नुकसान तथा कक्षा आठ तक के बच्चों को बिना परीक्षा लिए अगली कक्षा में प्रोन्नत करने सहित कई मांगों को लेकर दाखिल जनहित याचिका पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा से जवाब मांगा है। सचिव ने यह भी मांग की है कि प्राइवेट स्कूल लॉकडाउन की अवधि की फीस अभिभावकों से न वसूले। इसके बाद अगली खबर है, ओपन एंड डिस्टेंस मोड में 30 नवंबर तक करें दाखिले। सभी विश्वविद्यालयों के लिए यूजीसी से गाइडलाइन जारी कर दी है कि सभी विश्वविद्यालय ओपन एवं डिस्टेंस मोड में 30 नवंबर तक दाखिले कर सकते हैं। देश के सभी विश्वविद्यालयों और कॉलेजों को ओपन एंड डिस्टेंस मोड के तहत 30 नवंबर तक दाखिले अनिवार्य रूप से करने होंगे। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने सभी विश्वविद्यालयों और उच्च शिक्षण संस्थानों को इस संबंध में पत्र लिखा है। आयोग ने दाखिला विंडो बंद होने के बाद 15 दिसंबर तक विश्वविद्यालयों को अपनी वेबसाइट और पोर्टल पर जानकारी अपलोड करने का भी निर्देश दिया है। यूजीसी प्रबंधन ने राज्यों समेत विश्वविद्यालयों को पत्र में ओपन एंड डिस्टेंट मोड में नियमों के तहत दाखिला प्रक्रिया पूरी करने का आदेश दिया है। विश्वविद्यालयों को आयोग द्वारा मंजूरी विभिन्न डिग्री और प्रोग्राम में नियमों के तहत दाखिले में दाखिले करने होंगे। इसके अलावा विश्वविद्यालयों को अपनी वेबसाइट पर भी ओपन एंड डिस्टेंस मोड के तहत पढ़ाए जाने वाले डिग्री प्रोग्राम की जानकारी भी अपलोड करनी होगी। अगली बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है, शिक्षा सेवा चयन आयोग का मसौदा तैयार। देश प्रदेश में बेसिक, माध्यमिक और उच्च शिक्षा विभाग के सहायता प्राप्त शिक्षण संस्थानों में शिक्षकों की भर्ती के लिए गठित होने वाले उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग का मसौदा तैयार हो गया है। शासन ने मंजूरी के लिए इसे मुख्यमंत्री के समक्ष पेश किया है। मुख्यमंत्री की मंजूरी के बाद इस प्रस्ताव को कैबिनेट में रखा जाएगा। बेसिक शिक्षा विभाग के सहायता प्राप्त और परिषदीय स्कूलों में सहायता सहायक अध्यापकों और माध्यमिक शिक्षा विभाग के सहायता प्राप्त स्कूलों और उच्च शिक्षा विभाग के सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में भी शिक्षकों की भर्ती आयोग के जरिए ही कराने का प्रस्ताव है। तो दोस्तों, आप जान रहे हैं कि ये जो टीजीटी पीजीटी की भर्ती आ रही है और ये जो नया विज्ञापन असिस्टेंट प्रोफेसर का उनतालीस सौ पदों की, सॉरी 2016 पदों के लिए जो जारी होने वाला है, ये नए शिक्षा आयोग से ना होकर के पुराने आयोगों के द्वारा ही होगा। और इसके बाद जो भी भर्तियां की जाएंगी उन सभी भर्तियों को नए शिक्षा सेवा आयोग के तहत किया जाएगा। उत्तर प्रदेश में नए शिक्षा सेवा आयोग बेरोजगारों के लिए एक बहुत ही बड़ा समस्या बन गया है। जब से सरकार बनी थी, नया शिक्षा आयोग, नई भर्ती, नया आयोग, नई सैलरी, तो ये सब नए नए के चक्कर में अभी तक भर्तियां लेट हुई हैं। अब सरकार से आग्रह है कि इन्हीं पुराने बोर्डों के माध्यम से इस शिक्षक भर्ती को करा लिया जाए और नए शिक्षा सेवा आयोग को अगली भर्तियों से लागू किया जाए। डीयू में अब भी सीटें खाली, दाखिले के सीमित मौके। दिल्ली विश्वविद्यालय के कॉलेजों में दाखिले की चाह रखने वाले छात्रों के लिए खुशखबरी है। अब डीयू के कॉलेज में भी सीमित संख्या में सीटें खाली हैं। सामान्य श्रेणी के लिए तो इकोनॉमिक्स ऑनर्स, बीकॉम व बीकॉम ऑनर्स की कुछ सीटें खाली, सामान्य श्रेणी से ज़्यादा आरक्षित के लिए दाखिले के अवसर हैं। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, सीबीआई बोर्ड परीक्षाएं हर हाल में होंगी। त्रिपाठी एसोचैम की ओर से नई शिक्षा नीति पर आयोजित वेबिनार में बोर्ड सचिव ने कहा, जल्द ही घोषित की जाएंगी दसवीं व बारहवीं की परीक्षा की तिथियां। इसके बाद अगली खबर है, श्रम मंत्रालय ने दिया रोजाना 12 घंटे काम का प्रस्ताव। श्रम मंत्रालय ने संसद से इसी वर्ष पारित व्यावसायिक सुरक्षा, स्वास्थ्य एवं कार्य शर्त संहिता 2020 के मसौदा नियमों के तहत अधिकतम 12 घंटे के कार्य दिवस का प्रस्ताव दिया है। वर्तमान अधिकतम कार्य दिवस 8 घंटे का होता है। इसमें कार्य के दौरान अल्प अवकाश यानी इंटरवल भी शामिल है। हालांकि 19 नवंबर 2020 को अधिसूचित इस मसौदे पर पूरे सप्ताह के दौरान अधिकतम 48 घंटे काम का प्रस्ताव बरकरार रखा गया है। मंत्रालय ने सभी समझौतों से, सभी साझेदारों से इस बारे में 15 दिनों में राय मांगी है। तो दोस्तों, अधिकतम 12 घंटे एक दिन में काम किया जा सकता है और हफ्ते में 48 घंटे के काम का प्रावधान किया गया है। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, जेईई और नीट जैसी परीक्षाएं फिलहाल नहीं होंगी ऑनलाइन। यहाँ पर आप देख रहे हैं, कोरोना संकट काल में छात्रों की घर बैठे पढ़ाई जरूर हो शुरू हो गई है, लेकिन ऑनलाइन परीक्षा की शुरुआत में अभी भी और वक्त लगेगा। खासकर जेईई और नीट जैसी परीक्षाओं में अभी इसे बिल्कुल नहीं आजमाया जाएगा। इसकी वजह ऑनलाइन परीक्षाओं का अभी पूरी तरह से फुल प्रूफ ना होना है। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, सार्वजनिक स्थानों पर दो गज की दूरी ना बढ़ती तो देना होगा दो हजार रुपये का जुर्माना। जी हाँ दोस्तों, ये दिल्ली से, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली से एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। यदि आप दो गज की दूरी नहीं रखेंगे तो दो हजार रुपये का जुर्माना भरना होगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं, अधिसूचना जारी कर दी गई है। सार्वजनिक जगहों पर थूकने, गुटखा खाने पर भी जुर्माने की राशि बढ़ी, छह हजार छह सौ आठ नए मरीज और एक सौ अठारह की मौत। तो दोस्तों कोरोना का संकट अभी थमा नहीं है, कोरोना का कहर बराबर ढा रहा है और इस प्रकार से प्रतिदिन भारत में मरने वालों की संख्या बढ़ती जा रही है। राष्ट्रीय राजधानी में मास्क न लगाने के साथ ही अब सार्वजनिक स्थलों पर दो गज की दूरी न बरतने पर दो हजार रुपये का जुर्माना भरना होगा। तेजी से बढ़ते कोरोना संक्रमण पर लगाम के मद्देनजर कोविड प्रोटोकॉल नियमों का उल्लंघन करने वालों पर जुर्माना लगेगा। दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल ने शुक्रवार को इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। तीन महीने में चार मुख्य परीक्षाएं कराएगा आयोग। चारों परीक्षाओं के तहत कुल तीन नौ सौ चौंतीस पदों की की जानी है भर्ती। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग अगले तीन माह में चार मुख्य परीक्षाओं का आयोजन कराने जा रहा है। इन परीक्षाओं के तहत नौ सौ चौंतीस पदों पर भर्ती की जानी है, जिनका अंतिम चयन परिणाम अगले साल यानी 2021 में जारी होगा। इसमें से दो परीक्षाएं दिसंबर और तीसरी अगले साल जनवरी और एक परीक्षा फरवरी में होगी। इनमें जो है खंड शिक्षा अधिकारी की 2019 की मुख्य परीक्षा 6 दिसंबर को प्रस्तावित है। बीओ के 309 पदों पर भर्ती के लिए प्रारंभिक परीक्षा 16 अगस्त को आयोजित की गई थी। परीक्षा के लिए पाँच लाख अट्ठाईस हजार तीन सौ तेरह अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे। इनमें से दो लाख चौंतीस हजार चौंसठ अभ्यर्थी शामिल हुए थे। तो तो दोस्तों, और दूसरी परीक्षा है समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की परीक्षा भी कराई जाएगी। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, सीजीएल 2019 टीयर तीन परीक्षा 22 नवंबर को। एसएससी की संयुक्त स्नातक स्तरीय 2019 टीयर थ्री परीक्षा 2000 परीक्षा 22 नवंबर को होगी। पेन पेपर आधारित टीयर थ्री की परीक्षा में 15 से 18 नवंबर के बीच हुई टीयर टू परीक्षा में शामिल सभी अभ्यर्थी भाग लेंगे। टीयर थ्री की परीक्षा विस्तृत उत्तरीय होगी। आयोग की ओर से कहा गया है कि टीयर टू की परीक्षा पास करने वाले ही इसमें शामिल हो जाएंगे। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, अब दो चरणों में होंगी परीक्षाएं। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड की खबर है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा आयोग राज्य सरकार के अधीन सभी विभागों व निगमों में ग्रुप सी के पदों पर भर्ती के लिए अब द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली अपना सकेगा। आयोग की ओर से भेजे गए प्रस्ताव को मुख्यमंत्री की मंजूरी मिलने के बाद कार्मिक विभाग ने शुक्रवार को इस बारे में शासनादेश जारी कर दिया है। इस व्यवस्था के लागू होने पर आयोग की ओर से की जाने वाली भर्तियों में तेजी आएगी। किसी भी भर्ती परीक्षा में अभ्यर्थियों की भारी संख्या को देखते हुए इम्तिहान कराने की दुश्वारियों से निपटने के लिए आयोग ने यह कदम उठाया है। नई व्यवस्था के तहत आयोग प्रारंभिक स्तर पर अभ्यर्थियों की स्क्रीनिंग के लिए सामूहिक परीक्षा, इसको पेट कहा गया है, आयोजित करेगा। पेट के आधार पर शॉर्ट लिस्ट किए गए अभ्यर्थियों के लिए विभागीय जरूरतों और संबंधित सेवा नियमावली के अनुसार मुख्य परीक्षा, कौशल परीक्षा, शारीरिक परीक्षा का आयोजन करेगा। शासन के एक वरिष्ठ अधिकारी ने शासनादेश जारी करने की पुष्टि कर दी है। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, एपीएस चयनितों के स्थानीयकरण पर सवाल, एमएलसी ने मुख्य सचिव को पत्र लिखकर प्रक्रिया रोकने की उठाई मांग। भर्ती में भ्रष्टाचार की शिकायत पर सीबीआई पहले ही कर रही मामले की जांच। अपर निजी सचिव 2010 के चयनित अभ्यर्थियों के स्थानीयकरण की प्रक्रिया शुरू किए जाने को लेकर विवाद बढ़ गया है। एमएलसी देवेंद्र प्रताप सिंह ने मुख्य सचिव को पत्र लिखकर स्थानीयकरण की प्रक्रिया तत्काल रोके जाने की मांग की है। इस भर्ती में भ्रष्टाचार की शिकायत पर सीबीआई की जांच चल रही है। यह भर्ती उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने की थी। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, तो अगली खबर क्या है, भर्ती में भ्रष्टाचार की शिकायत पर सीबीआई पहले से जांच कर रही है और देवेंद्र प्रताप सिंह की ओर से मुख्य सचिव को लिखे गए पत्र में कहा गया है कि सचिवालय प्रशासन विभाग ने 30 जून 2020 को उच्चतम न्यायालय के अमेंडमेंट काउंटर एविडेंस दाखिल कर स्वीकार किया है कि जिस परीक्षा कार्यक्रम के आधार पर चयन प्रक्रिया संपादित की गई थी वह भर्ती प्रक्रिया को रेगुलेट नहीं करती। इससे पूर्व सीबीआई भी प्रदेश सरकार को पत्र लिखकर इस भर्ती में अनियमित चयन की पुष्टि होने की बात कही थी और इस आधार पर सीबीआई को इस परीक्षा की जांच के लिए विशेष अनुमति दे दी गई है। तो दोस्तों ये थी आज की महत्वपूर्ण खबरें। तो आज के लिए बस इतना ही। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, वो अधिक से अधिक लोगों के बीच में शेयर करिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत सा धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।